Well Naagin 6 में आ रहा है बहुत जल्द बड़ा लीप, पूरे के पूरे 20 साल का लीप, जहाँ पे प्रथा और ऋषभ की बेटी यानी कि प्रार्थना के ऊपर उसकी पूरी की पूरी कहानी बेस्ड होगी। और ऑफ कोर्स प्रार्थना के साथ साथ उसकी और एक बहन होंगी, लेकिन क्या वो भी नागिन होने वाली है? क्या उसके भी नागिन, उसके पास भी कोई नागिन की शक्तियाँ होगी या फिर वो एक साधारण इंसान होंगी? क्योंकि ऑफ कोर्स प्रथा नागिन है, ऋषभ नाग नहीं है, तो क्या एक बेटी नागिन और एक बेटी साधारण इंसान होंगी? ये भी देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। या फिर जैसे हमने देखा था कि प्रथा की माँ की शादी इंसान से हुई थी, लेकिन महक और प्रथा दोनों ही लड़कियां जो है नागिन थी। तो यस, एक तो एक इंसान हो सकती है या फिर दोनों के दोनों नागिन, ये तो सही वक्त आने पे पता चलेगा। लेकिन अब Pratik Sehajpal को लेकर एक बड़ी खबर आपके लिए लेके आ रही हूँ। आप देख रहे हो Fifafooz, मैं हूँ आपकी होस्ट एंड दोस्त वेदांगी कर्णिक। वेल, लीप के बाद जैसे मैंने बताया, कहानी जो है फोकस करने वाली है प्रार्थना के ऊपर, प्रार्थना की कहानी के ऊपर, उसकी बहन एंड उन दोनों के लव इंटरेस्ट होंगे, आ, उनके ऊपर भी हो सकता है। और अब जैसे बीच में खबर आ रही थी कि शॉर्टलिस्ट किया गया है Pratik Sehajpal को to be in the show as a lead, तो यस, अब ऐसी सामने खबर आ रही है कि ऑलमोस्ट कंफर्म्ड हो चुके हैं Pratik Sehajpal, 99% उनका uh, इस शो में वेलकम है, uh, यानी उन्हें इस शो में लाया जा रहा है, कंफर्म हो चुके हैं, उनके ऑडिशन से वो कम्प्लीटली आगे आ चुके हैं और शॉर्टलिस्टेड नहीं बल्कि अब कास्ट हो चुके हैं। लेकिन अब नहीं पता कि एग्जैक्टली ये किसके अपोजिट होंगे, क्या ये अनमोल के अपोजिट होंगे या प्रार्थना के। हमें Tejasswi के साथ उनकी जोड़ी दिखाई देगी या फिर किसी और के साथ, अभी तक इसके ऊपर कोई भी क्लैरिटी नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ लोग चाहते हैं कि Tejasswi और प्रतीक की जोड़ी बने और वो जोड़ी देखने मिले, एक फ्रेश रिफ्रेशिंग पेयर होगी Bigg Boss के दिनों में। इनका जो रिश्ता था टॉम एंड जेरी का और यहाँ पे जो रिश्ता होगा शो में वो देखने मज़ा आएगा। तो कुछ लोगों का कहना है कि नहीं यार, इन लोगों को तो हमने भाई बहन जैसे देखा हुआ है, टॉम एंड जेरी जैसे लड़ते हुए देखा है, तो इन दोनों को एज अ रोमांटिक पेयर हम नहीं देख पाएंगे। सो दो अलग अलग लोगों के, मतलब दो अलग अलग साइड्स ऑफ द ओपिनियन है। अब देखते हैं कि प्रतीक जो है प्रार्थना के अपोजिट होंगे या फिर उनके बहन के अपोजिट, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। बट येस, 99% कंफर्म्ड है Pratik Sehajpal इस शो का पार्ट है। क्या कुछ कहना चाहोगे इस पर? Let me know in the comments. I see you soon.